Hello everyone, welcome back to my channel. और आज का जो टॉपिक है वो है the book of assembly hall. Mahabharat का ये टॉपिक है। और the book of assembly hall को हिंदी में बोला गया है सभा पर्व। असेंबली का मतलब सभा, सो इसका हिंदी में टाइटल है सभा पर्व। तो ये महाभारत के टोटल 18 बुक्स है पूरे महाभारत के, जिसमें से सभा पर्व यानी the book of assembly hall second number book है महाभारत का आउट ऑफ द 18 बुक्स। और सभा पर्व के अंदर, इस सेकंड बुक के अंदर भी 10 सेक्शंस है जिनको उपपर्व के नाम से जाना गया है। तो उन 10 सेक्शंस के अलग-अलग नाम हैं। तो इस वाले वीडियो में मैं आपको पहले 5 सेक्शन पूरा एक्सप्लेन करूंगी और इस वीडियो का जो सेकंड पार्ट आएगा उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। बाकी के 5 पार्ट्स मैं उस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगी। सो लेट्स स्टार्ट। तो पहला जो पर्व है बुक ऑफ असेंबली हॉल में उसका नाम है सभा क्रिया पर्व। तो the book of assembly hall का पहला सेक्शन है सभा क्रिया पर्व। इस सेक्शन में टोटल 4 चैप्टर्स है और 141 वर्सेस है। Arjun saved Mayasur and he wanted to return the favour. जब खांडव का जो जंगल था, खांडव प्रस्थ में जो जंगल था, वहाँ पे जब आग लग गया तो अर्जुन जो था, पांडवों का भाई अर्जुन, उन्होंने मायासुर की जान बचाई थी। तो मायासुर चाहते थे कि बदले में वो कुछ, उनका कुछ ऐसा कुछ काम करे जिससे कि वो फेवर अपना वापस कर पाए। और उन्होंने अर्जुन से रिक्वेस्ट करा कि आप कुछ भी मांगो, मैं वो पूरा करने की पूरी कोशिश करूँगा। Krishna asked him to build a palace. पर अर्जुन ने मायासुर से ये, अ, मतलब बोला, उन्होंने एडवाइस दी कि तुम एक काम करो, तुम वही करना जो कृष्ण, श्री कृष्ण तुम्हें करने को बोले। तो श्री कृष्ण ने रिक्वेस्ट करा कि अगर आपसे हो सके तो आप युधिष्ठिर के लिए एक माया भवन तैयार कर दीजिए, एक पैलेस तैयार करवा दीजिए। तो सबको ही पता था कि खांडव प्रस्थ का जो महल था वो एक मायासुर ने बना था, तो मायावी था बिल्कुल। Son of Kunti entered the palace. तो मायासुर ने डिसाइड किया कि वो एक बहुत ही बड़ा विशाल भवन सा तैयार करेगा और वो भवन होगा पांडव प्रस्थ में जो पांडवों का महल तैयार हुआ वहाँ का असेंबली हॉल होगा वो। तो श्री कृष्ण और पांडवों के टेस्ट के अकॉर्डिंग ही मायासुर ने पूरा महल तैयार कर दिया, असेंबली हॉल तैयार कर दिया। कृष्ण वहाँ पांडवों के साथ रहने लगे खांडव प्रस्थ में। कुछ, कुछ टाइम बाद उन्होंने ये अपनी इच्छा जताई श्री कृष्ण ने कि वो द्वारका जाना चाहते हैं अपने फादर से मिलने, और उन्होंने कुंती और युधिष्ठिर से परमिशन भी लिया जाने का। और फिर वो सत्याकी और सत्याकी उनके अकम्पनी थे, तो सत्याकी और दारुका के साथ, दारुका उनके जो रथ को चलाते थे श्री कृष्ण के, उनका नाम था दारुका, वो द्वारका के लिए निकल गए।
श्री कृष्ण के जाने के बाद मायासुर जो था वो मैनका पहाड़ के पास गए। मैनका पहाड़ कैलाश के नॉर्थ में है, जो कि नॉर्थ ईस्ट रीजन में पड़ता है। वो वहाँ पे जाके वहाँ से एक समुद्री शंख लेकर आए, कुछ बिल्डिंग मटेरियल लेकर आए जो कि जिसमें कि क्रिस्टल्स लगे थे, जूल्स लगे। उन्होंने जो वो शंख था, मायासुर ने उस शंख ना, शंख का नाम देवदत्ता रखा और उन्होंने वो शंख अर्जुन को एज अ गिफ्ट में दिया और बोला कि आप इन सब चीज़ों से धर्मराज के लिए एक मैंशन तैयार करना, एक महल तैयार करना। और कुंती और कुंती के पाँचों बेटे उस महल में अंदर घुसे, जो खांडवप्रस्थ में जो महल तैयार किया गया, वहाँ पे सारी पूजा अर्चना की। तो ये था हमारा फ़र्स्ट सेक्शन। आते हैं सेकंड सेक्शन पे, जिसका नाम है लोकपाल सभाख्यान पर्व। तो इस वाले सेक्शन के अंदर है एट चैप्टर्स और total three seventy three verses. Narad came to meet Pandavas. यहाँ पे एंट्री होती है पांडवों के महल में, असेंबली हॉल में नारद मुनि का। वो आके युधिष्ठिर से तरह तरह के क्वेश्चंस करते हैं और पहले तो जब उनकी एंट्री होती है तो पांडव जो है वो उनसे आशीर्वाद लेते हैं, उनको प्रणाम करते हैं। तो नारद मुनि को इस चीज़ से बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है और वो फिर युधिष्ठिर, जब जब मैं धर्मराज बोलूँ तो आप लोग समझ जाना कि युधिष्ठिर का नाम ही है धर्मराज महाभारत में। तो नारद मुनि जो है वो धर्मराज से क्वेश्चन करते हैं कि धर्म के लिए, अर्थ के लिए और कामा के लिए। धर्म का हिंदुइज्म में मतलब है रिलीजन, अर्था का मतलब है कि एक इनकम, एक प्रोस्पेरिटी, ज़िंदगी जीने का तरीका। कामा का अर्थ है अपना personal fulfil fulfilment, personal satisfaction. उसके बाद नारद मुनि बताते हैं कि ये जानने के बाद भी कि तुम्हारे जो भाई है, जो कौरव है, वो इतने शक्तिशाली है, उसके बाद क्या तुम अपने फोर्टीन पोजीशंस का अच्छे से ख्याल रख रहे हो? जैसे कि युधिष्ठिर के अंडर में जो कंट्रीज आती है, जो किले आते हैं, जो घोड़े, हाथी, जो सोल्जर्स आते हैं, क्या वो अपने सोल्जर्स का ख्याल रख रहा है? क्या वो उनका ख्याल रख रहा है जि जिन्होंने पांडवों के लिए अपनी जान दे दी? क्या वो उनके परिवारों का ख्याल रख रहा है या नहीं? उन्होंने ये तक नारद मुनि ने एडवाइस दिया कि अगर बाई चांस सोल्जर्स की सैलरी या उनके राशन में थोड़ी सी भी कमी होती है तो देखना तुम्हारे लिए ही वो सबसे बड़ा लॉस होगा, क्योंकि वो तुम्हारे लिए फिर लॉयल नहीं रहेंगे। उन्होंने ये तक पूछा कि क्या युधिष्ठिर के अंडर में जो किंगडम है वहाँ के फार्मर्स सेटिस्फाइड है नहीं। Yudhishthir bowed and promise that he would act on Narad's word. तो ये सब सुनने के बाद युधिष्ठिर को कहीं ना कहीं होश आया कि उसे इन सब इन सब चीज़ों पे ध्यान देना पड़ेगा। तो नारद मुनि के जितने भी बातें हैं, एडवाइस है, क्वेश्चन सुनने के बाद युधिष्ठिर खड़े होते हैं, वो नारद मुनि के सामने झुक के प्रॉमिस करते हैं कि वो नारद मुनि जो भी एडवाइस देंगे वो उसी के एडवाइस पे चलेंगे और उनकी बातों से वो बहुत ज़्यादा एनलाइटन हो गया है। बहुत खुशी हुई उनको कि उन्होंने ये सब बातें उनसे की। उसके बाद युधिष्ठिर धीरे धीरे नारद मुनि की बातों को फॉलो करने लग गया और एज अ पॉजिटिविटी जो युधिष्ठिर है वो अपना किंगडम बढ़ा पाया और जितने भी आसपास के समुंदर थे वहाँ तक उसने अपना पूरा किंगडम फैला दिया। तो इस वाले चैप्टर से हमें, इस वाले सेक्शन से पता चलता है प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिटी, ये याद रखना, प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिटी का मतलब है लोगों का वेलफेयर, पीपल्स वेलफेयर, क्योंकि इस वाले चैप्टर में नारद मुनि ने मोस्टली बातें युधिष्ठिर से पूछा है कि क्या उसके किंगडम के लोग खुश है, उससे सेटिस्फाइड है, उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सोशली, इकोनॉमिकली, सब पॉलिटिकली पीपल्स वेलफेयर का है। तो हमेशा याद रखना सेकंड जो सेक्शन है, सेकंड सेक्शन में प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिटी के बारे में बताया गया है। Narad describe the merits of Harishchandra. तो पहले तो युधिष्ठिर ने नारद मुनि को thank you बोला उनके एडवाइस के लिए और उनसे फिर ये पूछा कि क्या उन्होंने कभी ऐसा असेंबली हॉल कहीं पे देखा है जो कि मायासुर ने उनको बना के दिया है। तो नारद ने रिप्लाई करा कि उन्होंने महल तो बहुत देखे हैं पर ऐसा महल नहीं देखा। तो फिर धर्मराज जो है उन्होंने रिक्वेस्ट करा कि आप कुछ पैलेस के बारे में, कुछ और महलों के बारे में मेरे को बताइए कि कैसे है। तो नारद मुनि ने डिस्क्रिप्शन दिया इंद्र के पैलेस का, ब्रह्मा के पैलेस का, कुबेर के पैलेस का, पर उन्होंने एंड में यही बोला कि इतने तो महल देखे मैंने, पर धरती में तुमसे अच्छा महल किसी का भी नहीं है, तुम्हारा जो पैलेस है, असेंबली हॉल है, वो बेस्ट है। उसके बाद जो युधिष्ठिर है वो नारद से पूछते हैं कि आप जब मेरे को इंद्र के पैलेस के बारे में बता रहे थे तो आपने सिर्फ एक ही नाम लिया, एक ही रॉयल सीयर का नाम लिया जो कि है हरीशचंद्र। हरीशचंद्र में ऐसा क्या है? सीयर का मतलब है कि हरीशचंद्र भविष्यवाणी करना जानता था, आगे आने वाले वक्त में क्या होने वाला है वो बता नारद। तो इसीलिए युधिष्ठिर ने पूछा कि आपने सिर्फ उसी का नाम क्यों लिया और हरीशचंद्र में ऐसा क्या था कि वो उसने इंद्र को भी एक टाइम पे चैलेंज कर दिया था। तो यहाँ पे जो नारद है वो हरीशचंद्र के अच्छाई के बारे में बोलने लगे कि उसमें क्या क्या अच्छाई थी। तो उन्होंने बताया कि राजा हरीशचंद्र जो थे वो ब्राह्मण को बहुत रिस्पेक्ट करते थे और वो इसीलिए इतने सक्सेसफुल थे क्योंकि बहुत सारे ब्राह्मणों ने उनको आशीर्वाद दिया था, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा चैरिटी करते थे, गरीबों की हेल्प करते थे, इसीलिए उनको इंद्र के इंद्र के पैलेस में एक ऑनर का पोजीशन दिया गया था, बहुत रिस्पेक्टेड पोजीशन पे उनको रखा गया था। और उन्होंने ये भी बताया कि जो जो राजा राजा सुया सैक्रिफाइस करेगा वो हमेशा हमेशा इंद्र के पैलेस में बहुत खुशी खुशी रहेगा। तो राजा सुया जो यज्ञ एक तरीके का यज्ञ था जो कोई भी राजा करता था उस टाइम पे कि वो सम्राट बन सके, एम्परर बन सके राज करने के लिए। तो ये एक यज्ञ होता था बहुत बड़ा। इस यज्ञ को करने के बाद इसको संपन्न करने के लिए एक जो घोड़ा होता था उसको छोड़ दिया जाता था। इसके बाद कहते थे कि इस सैक्रिफाइस को करने से एक राजा सम्राट बन जाता था। तो नारद मुनि ने ये तक बता दिया कि युधिष्ठिर के जो फादर है मतलब पांडु, तो पांडु की तो मृत्यु हो चुकी होती है, तो वो स्वर्ग में होते हैं। नारद मुनि स्वर्ग से धरती पे आए थे युधिष्ठिर से मिलने, तो वो युधिष्ठिर के पिताजी से यानी पांडु से एक मैसेज लेके आए थे युधिष्ठिर के लिए। उन्होंने कहा कि तुम्हारे जो पिता है वो चाहते हैं कि तुम राजसूया यज्ञ करो, क्योंकि पांडु को ऐसा लगता है कि युधिष्ठिर में सारी पावर है कि वो इस धरती पे जितने भी राजा है उनको हरा सकता है, इसलिए वो केपेबल है राजसूया सैक्रिफाइस करने के लिए। तो इतना बोल के नारद मुनि बोलते हैं कि अब बस, अब मैं तुम्हें इतना एडवाइस देता हूँ कि तुम राजसूया यज्ञ करवाओ। और उसके बाद जो नारद है वो चले जाते हैं द्वारका कुछ ऋषि मुनियों के साथ। इसके बाद युधिष्ठिर क्या करते हैं कि वो अपने बाकी भाइयों के साथ मिलकर डिस्कस करते हैं राजसूया सैक्रिफाइस करने का। तो यहाँ पे जो हमारा सेक्शन नंबर टू है वो ख़त्म होता है। अब आते हैं सेक्शन थ्री पे, जो कि है राजसूया रंभा पर्व। ठीक है, इसमें है सेवन चैप्टर्स और total two sixty five verses. In order to fulfil his father's desire, Yudhishthir decided to perform Rajasuya sacrifice. तो यहाँ क्या होता है कि युधिष्ठिर चाहते थे कि वो अपने फादर के इस डिज़ायर को पूरा करे, क्योंकि उन्होंने स्वर्ग से धरती पर ये मैसेज भिजवाया। तो वो क्या करते हैं, डिसाइड करते हैं कि राजसूय यज्ञ होगा और वो उसके अरेंजमेंट्स में लग जाते हैं। जितने भी लोग थे युधिष्ठिर के किंगडम में, जितने भी मिनिस्टर्स थे, सबने युधिष्ठिर को हामी भर दी कि उनको राजसूय यज्ञ जो है, सैक्रिफाइस जो है वो करना चाहिए। उसके बाद उस उन्होंने फिर से अपने भाइयों से बात करी, जो वहाँ पे पंडित थे, ब्राह्मण थे, उनसे बात करी, मिनिस्टर से बात करी, जो व्यास जी थे उन्होंने उनसे बार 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 उनसे डिस्कस किया कि क्या वो उस लायक है। तो सबने यही ओपिनियन दिया कि युधिष्ठिर जो है वो बिल्कुल एलिजिबल है इस यज्ञ के लिए, वो सम्राट बन सकता है। उसके बाद उन्होंने डिसाइड किया कि वो श्री कृष्ण की एडवाइस लेंगे। तो युधिष्ठिर ने इंद्रसेन से मैसेज भिजवाया था श्री कृष्ण को मिलने के लिए, पर कृष्ण खुद आ गए इंद्रप्रस्थ। उसके बाद धर्मराज और कृष्ण ने मिलकर एक फाइनल डिसीजन लिया राजसूया के बारे में कि क्या करना चाहिए। तो कृष्ण ने इतना बोला कि युधिष्ठिर के अंदर हर वो गुण है कि वो राजसूया यज्ञ कर पाए। जरासंध बिकेम एन एम्परर। तो सबको ये पता था कि जो भी मतलब सारे विश्व को हराएगा वही सम्राट बनेगा। तो उसी टाइम क्या होता है कि जरासंध जो है वो एम्परर बन जाता है, सम्राट बन जाता है, क्योंकि वो हर राजा को हरा चुका होता है। जो जरासंध था वो मगधा का राजा था और वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था। तो एकदम से ये खबर आती है कि जरासंध ने वो सम्राट बन चुका है, एम्परर बन चुका है, उन्होंने हर राजा को हरा दिया है और जितना भी वर्ल्ड है अब उसके कंट्रोल में है। शिशुपाल जो था वो जरासंध का कमांडर इन चीफ बन गया था, उसके जितने भी सोल्जर्स थे। हमसा और दिम्भका, हमसा और दिम्भका को बोला जाता था कि उनके अंदर जो स्ट्रेंथ थी, जो पावर थी, वो भगवान के बराबर के पावर थी उनके अंदर। उन्होंने तक जरासंध का साइड ले लिया, उसके अंदर रेफ्यूजी ले ली उसके अंडर में। और अगर जरासंध, हमसा और दिम्भका मिल जाते तो वो तीनों विश्व को हरा सकते थे, तीनों वर्ल्ड को हरा सकते, उनके अंदर टोटल मिला के इतनी ज़्यादा पावर हो जाती थी। तो एक बार क्या हुआ था कि बलराम ने, श्री कृष्ण के जो भाई है बलराम, वो एक युद्ध में उन्होंने हमसा नाम के एक राजा राजा को मार दिया था। तो दिम्भका को लगा कि जिसकी मृत्यु हुई है वो उसका भाई है, तो इसीलिए उसको बचाने के लिए वो भी यमुना नदी में कूद गए और कूदने से उनकी जान चली गई। उनको देखकर जो जो ओरिजिनल हमसा थे, जो ओरिजिनल हमसा जिनको गलतफहमी में जिसके लिए दिम्भका की जान गई, वो भी यमुना में कूद गए, उनकी भी जान चली गई। तो जिसको बलराम ने मारा था वो कोई और राजा था जिसका भी नाम हमसा ही था, पर दिम्भका को गलतफहमी हुई और इसलिए वो भी कूद गए और उसको बचाने के लिए जो रियल ओरिजिनल हमसा थे वो भी कूद गए और यहाँ पे दोनों की ही जान चली गई। जरासंध जो थे वो बहुत ही ज़्यादा मतलब डिप्रेस्ड हो गए थे, इसलिए वो अपने कैपिटल लौट गए मगधा। तो कृष्णा ने इतना ही बताया कि जब तक जरासंध जिंदा है, युधिष्ठिर ये जो राजसूय यज्ञ है वो सक्सेसफुली नहीं कर सकता था, वो पूरा नहीं हो सकता था। Yudhishthir had to kill Jarasandha to perform the sacrifice. तो जरासंध ने कुछ राजाओं को अपने अंडर में, अपने महल में, जेल में बंद करके रखा था और अगर युधिष्ठिर को ये यज्ञ करना था तो उसको सबसे पहले उन राजाओं को छुड़ा के जरासंध को मारना था, उसके बाद ही वो राजसूय यज्ञ कर पाता, वरना नहीं कर पाता। तो सबसे पहले ये सुनने के बाद जब उन्होंने कृष्णा के मुंह से सब कुछ सुना तो युधिष्ठिर ने ये बोला कि जो कृष्ण बोलेंगे वो वही करेगा। तो यहाँ पे भीम आगे आया और भीम ने ये बोला कि एक कमज़ोर आदमी के पास भी अगर एक स्ट्रॉन्ग प्लान हो ना तो वो भी अच्छे से जीत सकता है। तो कृष्ण के पास दिमाग था, भीम के पास शक्ति थी और अर्जुन जिस युद्ध में जाए उस युद्ध में जीत होनी ही होनी थी। तो अगर ये तीनों मिलके जरासंध को मारने का सोचे तो ये प्लान सक्सेसफुल होना बनता ही था।
तो कृष्ण ने इस प्लान को अग्री करा कि अगर हम तीनों मिलके जाएँगे तो जो युद्ध होगा उसमें जरासंध ज़रूर मारा जाएगा। पर यहाँ पे युधिष्ठिर कुछ ज़्यादा ही डीमोटिवेट हो गया और उसने कहा कि राजसूय यज्ञ बहुत डिफ़िकल्ट है, वो मेरे से नहीं होगा, तो इससे अच्छा कि हम ये यज्ञ परफॉर्म ना ही करें। पर अर्जुन यहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गया था और उसने कहा कि ये यज्ञ होकर ही रहेगा और हम अपने दुश्मन को मारेंगे। तो श्री कृष्ण ने उस टाइम युधिष्ठिर को याद दिलाया कि एक योद्धा की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो बुरे लोगों को मारे और अपने देश की किंगडम की रक्षा करे। तो इस, इसी के लिए कृष्ण शुरू करते युधिष्ठिर को जरासंध के जन्म की स्टोरी बताना। Krishna told birth story of Jarasandh. तो कृष्ण बताते हैं कि मगधा के राजा हुआ करते थे जिनका नाम था बृहद्रथ, जिन्होंने काशी के जो राजा थे उनकी जुड़वा बेटियों से शादी करी थी और उनको कोई बच्चा नहीं हो रहा था। तो उन्होंने एक बार सुना कि जो सेज है, जो ऋषि है चंद कौशिक, वो आए हैं उनके महल में। तो वो आते हैं अपनी रानी के साथ और अपनी फीलिंग्स बताते हैं ऋषि को। तो ऋषि जो करते हैं वो कुछ मंत्र उनके लिए बोलते हैं और उनको एक आम देते हैं, एक मैंगो देते हैं, जो कि उस टाइम बृहद्रथ के गोदी में गिर जाता है और वो बोलते हैं, जो ऋषि है वो बोलते हैं कि इससे तुम्हें बच्चा होगा। उसके कुछ समय बाद जो दोनों की दोनों रानी है, क्योंकि उन्होंने जुड़वा बहनों से शादी करी थी, तो दोनों रानी को बच्चा होता है। पर क्या होता है कि दोनों बच्चे आधे आधे पैदा होते हैं, एक से धड़ पैदा होता है तो एक से नीचे धड़ से धड़ से नीचे का हिस्सा पैदा होता है और दोनों ही रानी बहुत ज़्यादा डर जाती है और वो दोनों ही टुकड़ों को बाहर फेंक देती है। उसी टाइम वहाँ पे एक राक्षसी की एंट्री होती है जिसका नाम था जारा। वो आती है और उनको उठाती है और उन दोनों जो टुकड़े थे बच्चे के उसको जोड़ के उठा के ले जाती है। और जैसे ही वो उन दोनों पीसेस को जोड़ती है तो एक अ, लड़का फॉर्म हो जाता है, एक पुत्र बन जाता है उससे। तो वो राक्षसी क्या करती है कि वो इंसान रूप रूप में आती है और राजा को जाके वो लड़का वापस कर देती है और जाके राजा को ये बात बताती है कि वो जस्ट एक दिन बोलो या कुछ भी बोलो, वो जस्ट इसलिए आई थी कि वो इन दोनों टुकड़ों को जोड़ सके, क्योंकि रानियों ने तो डर के मारे इन दोनों टुकड़ों को फेंक दिया था, पर असल में ये आपका पुत्र है। और उन्होंने राजा को ये एडवाइस दिया उस राक्षसी ने कि आप इस लड़के के लिए हर वो पूजा पाठ कीजिए और ये लड़का तभी बहुत बड़ा बनेगा, बहुत ज़्यादा फेमस होगा जब आप मेरे नाम को इसके नाम के साथ लगाएँगे। ये बोलते ही वो गायब हो जाती है। इसके बाद जो राजा थे उन्होंने उस बच्चे का नाम जरासंध रखा, उसको राजा बनाया। इसके बाद बृहद्रथ जो थे वो रिटायरमेंट लेके जंगल में चले गए अपनी दोनों रानियों के साथ। और जब से श्री कृष्ण ने अपने मामा कंस का वध किया था उसके बाद से जरासंध श्री कृष्ण का बहुत बड़ा दुश्मन बन गया था। यहीं पे हमारा सेक्शन थ्री ख़त्म होता है। आते हैं सेक्शन फोर पे, जिसका नाम है जरासंध वध पर्व। इस वाले सेक्शन में टोटल फाइव चैप्टर्स है और टोटल टू एट्टी वर्सेस है। Krishna told proper time to kill Jarasandh. तो यहाँ पे श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को बताया कि जरासंध अब पहले से बहुत वीक हो चुका है, क्योंकि उसके जितने भी साथी थे जिनकी वजह से वो इतना स्ट्रांग था, यानी कि हमसा, दिम्भका, कंस, सबके सब मारे जा चुके थे, इसलिए अब जरासंध बहुत वीक हो चुका था। तो ये उसको मारने का बहुत ही ज़्यादा प्रॉपर टाइम था। तो कृष्ण ने ये बोला कि अब भीम, अर्जुन और आप और मैं जाके उसको अकेले में मिलेंगे। कृष्ण ने ये तक बोल दिया कि जरासंध अगर किसी से फाइट करना चाहेगा, लड़ना चाहेगा, तो वो भीम के साथ ही युद्ध करना चाहेगा। और भीम के अंदर इतनी पावर थी कि वो अकेले अपने हाथों से जरासंध को मार सके। तो श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को बोला कि अगर आपको मुझ पे ट्रस्ट है तो आप अर्जुन और भीम को मेरे साथ जाने का परमिशन दीजिए। तो युधिष्ठिर ने बोला कि कृष्णा ही उनके सेवियर है, उनको बचाने वाले, वो जैसा भी बोलेंगे वही होगा। और अगर अर्जुन और भीम साथ में जाएँगे तो ये जो कार्य है वो बिल्कुल पूरा होगा। और युधिष्ठिर के वर्ड से सेटिस्फाई होके कृष्ण, भीम और अर्जुन तीनों के तीनों मगधा के लिए निकल चुके जरासंध का वध करने के लिए। Krishna, Bhim, Arjun attired as Brahmins went to Magadha. Bhim and Jarasandh fight. तीनों को एक साथ देखे युधिष्ठिर को बिल्कुल यकीन हो गया अपने आप में कि जरासंध की मृत्यु होगी ही होगी। तो ये जो तीनों मगधा गए वो ब्राह्मण का रूप धारण करके गए थे। श्री कृष्ण, भीम और अर्जुन ब्राह्मण बन के मगधा में उन्होंने एंट्री करा और जो भी मगधा के जो लोग थे उनको देख के बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज हो गए। जरासंध को भी थोड़ा सा भी शक नहीं हुआ कि ये असल में पांडव और श्री कृष्ण है। उन्होंने बहुत ही पॉजिटिव वे में उनको welcome किया मगधा में। और जो ये तीनों के तीनों थे, इन्होंने स्नातक ब्राह्मण बने हुए थे। स्नातक एक तरफ से बोला जाता है ब्राह्मणों में भी सबसे बड़ा जो पोस्ट होता है उसका उन्होंने रूप धारण कर रखा था। तो जरासंध उनसे क्वेश्चन करते हैं कि आप लोग तो स्नातक ब्राह्मण हो, उसके बाद भी आप लोग गलत दरवाजे से क्यों आए हैं मगधा के अंदर? क्योंकि उन्होंने घुसते टाइम मगधा का जो एक पीक टाइप था गेट का वो तोड़ दिया था। तो कृष्ण उनको बोलते हैं कि जितने भी तीन कास्ट है, ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य, सब में कुछ ना कुछ स्नातकता होती ही है। जो क्षत्रिय होते हैं उनकी जो पावर होती है वो उनके शोल्डर्स में होती है। तो अगर वो ये सब देखना चाहते हैं उनका पावर तो वो देख सकते हैं। तो एक क्षत्रिय तभी गलत दरवाजे से अंदर आता है जब वो अपने शत्रु के पास आता है। तो इसीलिए हम लोग भी यहाँ कुछ काम से ही आए हैं और हम यहाँ पे अपने दुश्मन से किसी तरीके का भी welcome नहीं लेना चाहते। तो कृष्ण की वर्ड सुन के जरासंध बहुत सरप्राइज हो, हो गया और वो पूछता है कि मेरे से आपकी क्या दुश्मनी।
तो इस टाइम श्री कृष्ण क्या करते हैं, धर्म के अकॉर्डिंग जो सच्चाई है वो जरासंध को बता देते हैं कि हम कोई ब्राह्मण नहीं है, ये मेरे साथ जो है वो पांडु के पुत्र है भीम और अर्जुन, और मैं हूँ तुम्हारा दुश्मन श्री कृष्ण। वो जरासंध को इनवाइट करते हैं एक लड़ाई के लिए। जरासंध तो पहले मना कर देता है कि उसने जेल में जितने भी राजाओं को बंदी बना के रखा है वो उनको नहीं छोड़ेगा, क्योंकि उसने डिसाइड कर लिया है कि वो भगवान को बलि चढ़ाएगा उन राजाओं की, और अगर इसके बदले में उसको इन तीनों से युद्ध भी करना पड़े तो वो युद्ध के लिए भी तैयार है। और जैसा कि श्री कृष्ण ने बोला ही था कि वो भीम को चूज़ करेगा, तो जरासंध भीम को ही चूज़ करता है युद्ध के लिए। तो जब इनकी लड़ाई हो रही होती है तो बहुत तेज़ तेज़ आवाज़ें आती है और भीम बस श्री कृष्ण के इशारे का वेट करते हैं, श्री कृष्ण उसको एनकरेज करते हैं कि वो जरासंध को मारे। जैसे ही श्री कृष्ण ने भीम को एनकरेज किया, उसी टाइम भीम ने जरासंध का एक पैर पकड़ लिया एक हाथ से और बिल्कुल उसको आधा करके तोड़ दिया। जरासंध के सिर्फ एक पैर को पकड़ के उसने जरासंध के बॉडी के बिल्कुल दो टुकड़े कर दिए, बिल्कुल फाड़ दिया उसको। और मगधा के महल का जो जरासंध का महल था मगधा में, उसके पैलेस के मेन गेट के बाहर उसकी बॉडी वहाँ पे डिस्पोज कर। इसके बाद वो तीनों गए, जितने भी बंदी राजा थे उनको जेल से बाहर निकाला। जरासंध का जो रथ था उसका नाम था सो सोदर यावन। तो श्री कृष्ण ने खुद वो रथ चलाया, पीछे अर्जुन और भीम बैठे हुए थे और वो लोग मगधा से बाहर चले गए। Sahadev took refuge with Krishna and perform last rites of father. तो जरासंध के बेटे का नाम था सहदेव। तो सहदेव जो था उनको जो प्रीस्ट थे मगधा के वो अपने साथ अकम्पनी करके मगधा के बाहर लेके आए और सहदेव ने श्री कृष्ण के पास रेफ्यूजी ले ली। उन्होंने उन्होंने बोला कि अब वो आगे से श्री कृष्ण के साथ ही रहेंगे। उसके बाद श्री कृष्ण के परमिशन से ही सहदेव ने अपने पिता जरासंध की जो अंतिम संस्कार है उसको पूरा किया। बाद भीम और अर्जुन जो है वो जितने भी बंदी राजाओं को उन्होंने छुड़ाया, सेफली उनको अपने अपनी जगह वापस ले आए और युधिष्ठिर बहुत ही ज़्यादा खुश हो गया और उसने डिसाइड किया कि वो राजसूय यज्ञ करेगा। इसके बाद श्री कृष्ण अर्जुन और भीम को खांडवप्रस्थ में वापस छोड़ के अपने घर द्वारका चले गए। यहाँ पे हमारा सेक्शन फोर ख़त्म होता है। आते हैं सेक्शन फाइव में, दिग्विजय पर्व। तो इस वाले सेक्शन में है टोटल एट चैप्टर्स और three eighty nine verses. Arjun wanted to collect taxes from kings. यहाँ क्या होता है कि जरासंध को मारने के बाद अर्जुन बहुत एक्साइटेड रहने लगा था। वो चाहता था कि वो जितने भी राजा है उनको एक एक करके हराना शुरू करे और उनसे टैक्स ले, जिससे कि वो अपना इनकम, वो लोग अपना वेल्थ बढ़ा सके। तो इसीलिए उसने अपने बड़े भाई युधिष्ठिर से परमिशन लिया कि वो नॉर्थ की तरफ जाना चाहता है। नॉर्थ में कुबेर राजा थे, तो कुबेर के बारे में सबको ही पता है कि उसके पास पैसा ही पैसा था। तो वो चाहता था, उसने युधिष्ठिर से परमिशन लिया कि वो नॉर्थ की तरफ जाना चाहता है कि वो राजा कुबेर को हरा सके और उससे टैक्स ले सके कि वो अपना वेल्थ बढ़ाए। Pandavas followed sage Vyas word. तो जब इसके बाद अर्जुन का जो डिसीजन था वो व्यास ऋषि के बातों पे डिपेंड करता था, क्योंकि उन्होंने बोला कि अर्जुन को नॉर्थ में जाना चाहिए, भीम को ईस्ट में जाना चाहिए, सहदेव को साउथ की तरफ जाना चाहिए और नकुल जो है उसको वेस्ट की तरफ जाना चाहिए। और इस ये लोग अगर इन चारों तरफ गए जहाँ जहाँ ऋषि व्यास ने बोला तो इनकी जीत पक्की है। और पांडवाज ने यही डिसाइड करा कि वो व्यास जी के बातों को फॉलो करेंगे। Four son of Kunti went to four direction and return with great wealth. तो युधिष्ठिर ने डिसाइड किया कि वो खांडव प्रस्थ के महल में ही रहेगा, क्योंकि वो वहाँ का राजा है, उसको वहाँ के जितने भी काम हैं उनको पूरे करने हैं। पांच पांडव थे तो उनमें से युधिष्ठिर जो है, जो मेन बड़ा भाई है, वो वहीं पे रुक जाता है खांडव प्रस्थ में। बाकी चारों जो भाई थे वो चारों तरफ चले जाते। अर्जुन नॉर्थ में चला जाता है, भीम ईस्ट में चला जाता है, सहदेव साउथ में जाता है और नकुल वेस्ट में जाता है। और जितने भी चारों थे वो चारों तरफ गए और सेम टाइम में उन लोगों ने बहुत जीत हासिल की। वो इंद्रप्रस्थ वापस आते हैं, वो बहुत सारा उनके पास पैसा होता है और वो जितना भी कुछ कमा के लाते हैं वो आके धर्मराज यानी युधिष्ठिर को सौंप देते हैं। तो यहीं पे हमारे जो फाइव थे असेंबली हॉल के महाभारत के, वो मैंने एक्सप्लेन कर दिया। जो पार्ट टू आएगा उसमें होगा सिक्स सेक्शन से लेके टेन सेक्शन तक का सारा, तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे दूँगी। Till then please like my video, comment and subscribe to my channel.